हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Railway Apprentice 2024 के अंतर्गत Northern Railway 3093 पोस्ट पर आपका एक्ट अप्रेंटिस का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था, ठीक है, जिसमें ऑल ओवर इंडिया से बात करें तो 1,71,000 से भी ज़्यादा छात्रों ने फॉर्म अप्लाई किया है। फाइनली परसों के डेट में इसका एप्लीकेशन स्टेटस का लिंक जो है डिपार्टमेंट की तरफ से जारी कर दिया गया है। अगर वो पर्टिकुलर आपने अभी तक अपना स्टेटस नहीं चेक किया है, आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या फिर रिजेक्ट हुआ है, तो हम डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देंगे या फिर कमेंट बॉक्स में आपको लिंक दे देंगे, वहां से क्लिक करके आप अपना स्टेटस को जरूर से जरूर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। नहीं तो पता चले कि आप यहाँ पे इंतजार में रहेगा कि आपका फॉर्म यहाँ पे आपने अप्लाई कर दिया है, एक्सेप्ट होगा, पता चला कि छोटी सी गलती के कारण आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया। तो पहले जाके अपना फॉर्म का एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, नहीं तो profit study dot in official website पे विजिट कर लीजिएगा, बाकी डिटेल आपको वहां पे मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि Northern Railway का Expected Cutoff आपको कितना देखने को मिलेगा, इसके बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। जिसमें बेसिकली बात करें लखनऊ, अंबाला, दिल्ली, फिरोजपुर, चार क्लस्टर के तरफ से अपडेट आया है, जिसमें बात करें लखनऊ में छोटे-छोटे डिवीजन है, अंबाला में है, दिल्ली में है, फिरोजपुर में है। तो आपने चाहे जिस भी ट्रेड से फॉर्म अप्लाई किया है, वीडियो के एंड तक बने रहिए, आपको भी पता चल जाए कि आपका जितना परसेंटेज बन रहा टेंथ प्लस आईटीआई मिलाने के बाद क्या आपका सिलेक्शन हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा, डिटेल से बात करेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम आए, सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि रेलवे से related A to Z information आप लोगों को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। हर तरह का इंपॉर्टेंट अपडेट आपको वहां पे देखने को मिलते रहता है। तो जैसा कि आप सभी देख रहे हो, फाइनली इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ गए हैं, जो आपका 4/12/2023 के डेट में रिलीज किया गया था। टोटल कितना पोस्ट था फिर से बता दे रहे, 3093 पोस्ट। इसका Merit List का डेट मान के चले एक्सपेक्टेड आपको बताया गया है कि 12 फरवरी 2024 तक इसका Merit List आना एक्सपेक्टेड है। अब यहाँ पे बात करेंगे trade wise, category wise cutoff के बारे में। और एक बात जान लीजिए कि जितना सटीकता से PROFIT STUDY पे आपको Expected Cutoff बताया जाता है, उतना कहीं भी आपको पूरे यूट्यूब पे देखने को नहीं मिलता है। इसी तरह का कंटेंट पाने के लिए मैं बोलता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि समय वहीं दीजिए जहां से आपको बेनिफिट मिल सके, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे बात करेंगे ट्रेड वाइज। सबसे पहले डिवीजन वाइज, हालांकि हमें डिवीजन वाइज नहीं, हम ट्रेड वाइज आपको यहाँ पे कटअप बताएंगे ताकि आपका यहाँ पे जहां से भी आपने फॉर्म अप्लाई किया हो आपका सिलेक्शन निश्चित हो सके, ठीक है ना। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं, देखिए हम पहले बताया है कि आपको हम यहाँ पे ट्रेड वाइज सारा कटअप बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं मैकेनिकल डीजल वालों का कि सर जी जो मैकेनिकल डीजल से फॉर्म अप्लाई किए हैं उसका कितना परसेंट तक कट ऑफ जा सकता है, इसके बारे में सबसे पहले बताइए। तो देखिए मैकेनिकल डीजल में हम बात करते हैं, अगर आपका एवरेज आपका Merit List बनेगा कैसे पहले वो समझ लीजिए, तो टेंथ प्लस आईटीआई के आधार पे आपका Merit List बनेगा। पहला कंफ्यूजन दूर। दूसरा कंफ्यूजन कि इसमें Expected Cutoff कितना देखने को मिलेगा, तो मैकेनिकल डीजल में जिसका हम सारा अनरिजर्व को कवर कर रहे हैं, अनरिजर्व कैटेगरी, ठीक है, अनरिजर्व ओबीसी बराबर कट ऑफ आपको देखने को मिलता है।
तो इसमें टेंथ प्लस आईटीआई का एवरेज मार्क्स का बात करें तो जिसका 83.5% से ऊपर है वो सभी इसमें सेफ जोन में आएंगे, वो सभी सेफ है Northern Railway में, ठीक है ना। अब सवाल हो सकता है कि सर क्या मेरा 80 है तो नहीं होगा? होगा, पर फर्स्ट राउंड में नहीं होगा। ये सारा कट ऑफ हम कवर करेंगे फर्स्ट राउंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, ठीक है, फर्स्ट राउंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। तो जिसका 83.5 से ऊपर है वो सभी लोग सेफ है, Merit List में उनका नाम देखने को मिलेगा, उनका कॉल लेटर जरूर आएगा, ठीक है ना। एस सी एस टी वाले होंगे तो एक परसेंट दो परसेंट कम कर दीजिए, आपका भी कट ऑफ निकल जाएगा। तो चलिए मैकेनिकल डीजल का हो गया कवर। अब बात करते हैं नेक्स्ट हमारे सामने आता है और सबसे ज्यादा कॉम्पिटेटिव आपका देखने को मिलता है कौन सा ट्रेड में, आपका इलेक्ट्रीशियन में, कि भैया इलेक्ट्रीशियन का कट ऑफ कितना जाएगा इसके बारे में बता दीजिए। तो देखिए इलेक्ट्रीशियन के बारे में अगर बात करें तो वैकेंसी कितना कितना वैकेंसी है थोड़ा सा देख लेते हैं वैकेंसी के बारे में। तो आपका लखनऊ में बात करेंगे तो 30 सीट है, और उसके बाद यहाँ पे बात करेंगे, यहाँ पे आपका कोई वैकेंसी नहीं है इलेक्ट्रीशियन का, यहाँ भी कोई वैकेंसी नहीं है। यहाँ पे बात करेंगे रोलिंग में तो यहाँ पे आपका टोटल 80 सीट है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं रोलिंग स्टॉक वर्कशॉप में एलकेओ में, तो यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन का 82 सीट है। उसके बाद अंबाला में अगर देखते हैं तो अंबाला में इलेक्ट्रीशियन वगैरह का आपका 24 सीट है, कम है थोड़ा सा। और नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करते हैं ब्रिज वर्कशॉप की तिलक की तरफ से, तो इसमें आपका इलेक्ट्रीशियन का वैकेंसी नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं इलेक्ट्रीशियन का वैकेंसी कहाँ है, तो इलेक्ट्रीशियन का वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इधर वैकेंसी नहीं है। इलेक्ट्रीशियन का आपका यहाँ पे वैकेंसी है, 56 सीट है, ठीक है। उसके बाद आपका डीएसएल में भी है, 54 सीट है। तो यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट आपका डीएसएल में फिर से 32 सीट है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बात करेंगे फिरोजपुर से, तो आपका 12 सीट इस डिवीज़न में है। और फिर यहाँ पे बात करेंगे तो 89 आपका डीजल लोकोसेट फिरोजपुर में 89 सबसे ज़्यादा सीटें हैं। नए यहाँ पे देखते हैं तो इतना सारा सीट आपको, और हाँ यहाँ पे आपका सी डब्ल्यू एम में 20 सीट है इलेक्ट्रीशियन का। तो एवरेज आप मान सकते हो कि अच्छा खासा सीट इलेक्ट्रीशियन का भी है, फिर भी इसका कट ऑफ आपको बहुत हाई ही देखने को मिलेगा, ठीक है ना। Expected Cutoff के बारे में अगर बात करें इलेक्ट्रीशियन का, तो फर्स्ट राउंड में ध्यान से सुनिए, फर्स्ट राउंड में कम से कम आपका टेंथ प्लस आईटीआई मिला करके 86.5 होना चाहिए, तो आपका फर्स्ट राउंड में सिलेक्शन हो जाएगा। 100% आप मान के चलिए कि आपका फर्स्ट राउंड में सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा आप कम भी कर सकते हो, 86.5 है ना, आप ऐसा मान लीजिए कि 86 वाले का सिलेक्शन आराम से हो जाएगा अनरिजर्व कैटेगरी से, अनरिजर्व ओबीसी कैटेगरी से 86 प्लस वाले का सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ट्रेड हमारे सामने आता है कौन सा भैया, फीटर का। फीटर का बहुत सारा सीट है, बहुत सीट है फीटर का। तो फीटर से आप उम्मीद लगा सकते हो कि इलेक्ट्रीशियन से कम जाएगा, लगभग आपका 84 प्लस अगर आपका है तो फीटर से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। कौन सा कैटेगरी भैया, तो अनरिजर्व कैटेगरी में आपका 84 प्लस आपका कट ऑफ देखने को मिलेगा, इससे प्लस। बाकी इससे जो कम है सेकेंड राउंड में वेट करिए, आपका सेकेंड राउंड में होगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट ट्रेड हमारे सामने आता है कारपेंटर। कारपेंटर के बारे में अगर यहाँ पे बात करते हैं तो कारपेंटर का कट ऑफ ज़्यादा तो नहीं, पर यहाँ पे आप अनुमानित कर सकते हो कि 79 प्लस आपका कारपेंटर का कट ऑफ देखने को मिलेगा। कितना? 79 प्लस अनरिजर्व कैटेगरी से आपका कारपेंटर का कट ऑफ देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं कौन सा ट्रेड बच रहा है, तो एमएमबी, मोटर मैकेनिक व्हीकल। अब एमएमबी का अगर बात करते हैं कट ऑफ का, तो एमएमबी का जो कट ऑफ जाएगा, हालांकि एमएमबी का वैकेंसी बहुत ही कम है, तो इसमें आप यहाँ पे अनुमानित लगा सकते हो कि लगभग आपका 83 प्लस कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा अनरिजर्व कैटेगरी से। कितना? 83 प्लस आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारे सामने ट्रेड निकल के आता है कौन सा, फोर्जर एवं हीट ट्रीटमेंट। इसमें भी वैकेंसी बहुत कम है, तो इसका भी कट ऑफ और राउंड फिगर में बात करो तो 80, 81 आपका, इसका अगर कट ऑफ का बात करेंगे तो आपका फोर्जर हीट ट्रीटमेंट का तो 81 प्लस आपका रहेगा अनरिजर्व कैटेगरी से, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे आता है वेल्डर। वेल्डर वाले भी बहुत सारे कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई किए हैं, हालांकि वेल्डर का एक बार वैकेंसी देख लेते हो तो 7 वैकेंसी आपका यहाँ पे वेल्डर का, और उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं तो 60 वैकेंसी आपको इधर दिख रहा है, 19 वैकेंसी आपको यहाँ दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं तो 94 वैकेंसी आपका यहाँ पे दिख रहा है, अच्छा खासा वैकेंसी वेल्डर का भी है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं और देखते हैं वेल्डर का क्या स्थिति है। वेल्डर का देख लीजिए, यहाँ पे भी आपको 21 सीटें देखने को मिल रहा, यहाँ पे आपको 10 सीटें देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं तो 9 सीटें यहाँ देखने को मिल रहा, यहाँ पे आपको 16 सीटें देखने को मिल रहा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं वेल्डर कहाँ है भैया, फटाफट वेल्डर आ जाइए। एक आपको वेल्डर यहाँ पे 3 सीट है यहाँ पे, उसके बाद वेल्डर यहाँ पे 4 सीट है यहाँ पे, ठीक है। तो कहीं पे कम तो कहीं पे ज़्यादा वेल्डर का सीटें आपको निकाला गया, 6 सीट यहाँ पे है, वेल्डर का 32 सीट यहाँ पे है। आगे यहाँ पे बताया जा रहा आपका तो इतना सारा वेल्डर का स्थिति है, ठीक है ना। वेल्डर का जो स्थिति था अकॉर्डिंग टू वैकेंसी उसके बारे में हम लोग डिस्कस किए। फिर भी आप इसमें ज़्यादा कट ऑफ तो नहीं जाएगा, मेरे अनुसार यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी से 80.5% जाएगा फर्स्ट राउंड में। इससे प्लस वाले का तो 100% होना ही होना है, ये बात जान लीजिए। इससे प्लस वाले का 100% सिलेक्शन होना ही होना है, कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे कौन सा ट्रेड हमारे सामने आ रहा, पेंटर। पेंटर का ज्यादा नहीं हम बोलेंगे, 77 प्लस वाले अनरिजर्व से जिसका 77 प्लस है 100% सिलेक्शन हो जाएगा, बेफिक्र रहिए। मैकेनिस्ट, मैकेनिस्ट का थोड़ा सा आपको ज्यादा कट ऑफ देखने को मिलेगा, ठीक है ना। मैकेनिस्ट का थोड़ा सा ज़्यादा कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा। कितना जा सकता है भैया, तो इसका वैकेंसी ज़्यादा आया नहीं है, तो इसका जो कट ऑफ जाएगा वो आपका लगभग लगभग 87 प्लस कट ऑफ जाएगा मैकेनिस्ट का। इस बात का ध्यान रखिएगा, 87 प्लस आपका कट ऑफ जाएगा। 87 से जिसका भी ज़्यादा है वो आराम से बेफिक्र रहिए कि आपका सिलेक्शन आराम से हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं टर्नर। टर्नर का थोड़ा सा इसमें हाई कट ऑफ जाएगा क्योंकि वैकेंसी बहुत कम है। देख लीजिए एक वैकेंसी यहाँ पे है। उसके बाद फिर से बात करते हैं टर्नर, टर्नर कहाँ पे गया भैया टर्नर, एक वैकेंसी अभी तक हम लोगों को दिखा है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं और देख लीजिए टर्नर क्या कहीं दिख रहा है, देखते हैं भैया आगे है कि नहीं टर्नर। यहाँ पे मैकेनिस्ट आ गया, मैकेनिकल डीजल आ गया, टर्नर यहाँ पे दो वैकेंसी यहाँ पे, टोटल अभी तक तीन वैकेंसी हुआ टर्नर का, ठीक है। आप आगे करके देखिए तो छः वैकेंसी यहाँ पे, नौ वैकेंसी हो गया टोटल टर्नर का, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे और बात करते हैं तो टर्नर है जी, टर्नर नहीं है, मतलब नौ वैकेंसी है टोटल टर्नर का। अब सोच लीजिए कि जहां पे एक लाख इकहत्तर हजार फॉर्म अप्लाई हुआ है वहां पे मात्र टर्नर का नौ वैकेंसी है। तो नौ वैकेंसी के अकॉर्डिंग आप टर्नर का कट ऑफ का अंदाजा लगा लीजिए। मेरे अनुसार ये जो कट ऑफ है कम से कम एट्टी नाइन तक जाएगा, एट्टी नाइन तक कट ऑफ चला जाएगा टर्नर का, क्योंकि यहाँ पे बहुत कम, बहुत कम आपका कट ऑफ है, बहुत कम, ठीक है ना, सॉरी बहुत कम वैकेंसी है टर्नर का, तो 88, 89 कट ऑफ जाना वाजिब बनता है, ठीक है ना। चलिए इससे, इससे जो कम होगा अगर सीट बचेगा तो सेकंड राउंड में आपका आ जाएगा। उसके बाद material handling equipment mechanic cum operator, हालांकि इसके बारे में तो मेरे पास ज़्यादा आइडिया नहीं है, फिर भी अकॉर्डिंग टू वैकेंसी इसका भी आप मान के चलो कि 83 प्लस कट ऑफ आपका जाएगा, ठीक है ना। चलिए सारा ट्रेड को कवर कर लिया हम लोगों ने, क्या कोई और बचा है? फीटर हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, मैकेनिस्ट हो गया, वेल्डर हो गया। हाँ, R and R and AC के वाले कैंडिडेट, are and AC वाले कैंडिडेट के बारे में अगर बात करेंगे तो इनका ज़्यादा नहीं, बहुत कम पे सिलेक्शन हो जाता है। फिर भी यहाँ पे आप मान के चलो कि 80 प्लस कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा अनरिजर्व कैटेगरी से। जितना कट ऑफ हम यहाँ बता रहे हैं सारा अनरिजर्व कैटेगरी का है। वायरमैन, वायरमैन का अगर बात करते हैं तो इसका टेंथ, पहले वैकेंसी देख लीजिए, वैकेंसी आपका पच्चीस यहाँ पे दिख रहा है वायरमैन का। उसके बाद कहीं और वायरमैन का वैकेंसी है भैया, फटाफट देख लेते हैं। वायरमैन यहाँ पे 25 वैकेंसी हो गया, यहाँ पे देखिए 29 वैकेंसी हो गया, ठीक है। तो पचास और चार चौवन वैकेंसी हो गया वायरमैन का। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, चौवन वैकेंसी के बाद वायरमैन का है कहीं भैया और, वायरमैन दिख जा, वायरमैन, वायरमैन जी नहीं, और शायद वैकेंसी वायरमैन का नहीं है इसीलिए यहाँ पे नहीं दिख रहा। तो टोटल यहाँ पे कितना वैकेंसी हम लोगों ने देखा, चौवन वैकेंसी वायरमैन का है। तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे समझ लीजिए कि जो वायरमैन का कट ऑफ जाएगा वो लगभग आपका जाएगा तो 82.5 प्लस जाएगा अनरिजर्व कैटेगरी का। ये बहुत ही एनालिसिस करने के बाद यहाँ पे जो कट ऑफ है आप लोगों के लिए निकाला गया है। बाकी आप सभी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपने कौन सा ट्रेड से फॉर्म अप्लाई किया है और आपका यहाँ पे टेंथ प्लस आईटीआई मिलाकर कितना एवरेज बन रहा है। Merit List आपको 12 फरवरी से पहले रिलीज कर दिया जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और निरंतर PROFIT STUDY ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते रहिए, वहां पे आपको सारा जानकारी दिया जाता है। आज के लिए इतना ही, फिर से मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।